भाई वीकेंड के वार पे रजत दलाल ने किया है पर्दाफाश। जी हाँ किसका पर्दाफाश किया है? दरअसल विक्रांत में से सेट पे आए हुए हैं और वो अपनी जो मूवी है उनकी साबरमती करके उसके प्रमोशन के लिए तो शायद कोई पर्दाफाश वाश किया होगा उन लोगों ने वहाँ पे। तो वैसा ही टास्क लेके आए हुए हैं कि भाई पर्दाफाश करना है घर के अंदर कि अगर आप यहाँ से एविक्ट हो जाते हैं तो आप किसका पर्दाफाश करना चाहेंगे, अपने दोस्त को किसको बता के जाएँगे कि भाई इससे दूर रहना। तो ऐसे में रजत दलाल अनाउंस जो करते हैं वो देख के सलमान खान का भी ऐसा चेहरा बिल्कुल ऐसा शॉक हो जाता है और Shilpa शिरोडकर के बारे में बोलते हैं। जब बोलना शुरू करता है रजत तो Shilpa ऐसे बिल्कुल मुंह उनका खुला का खुला रह जाता है कि रजत जी ये आपने क्या किया मेरे अगेंस्ट। रजत कहता है कि देखो Shilpa जी वैसे तो सभी के साथ रहती हैं, सभी के साथ उठती हैं, बैठती हैं, घुलती हैं, मिलती हैं। जब किसी के आ, आ, किसी का उनके आगे मजाक बनाओ वो तब भी कुछ नहीं कहती हैं, किसी को शेरो शायरी बोलो तब भी कुछ नहीं कहती हैं। लेकिन हाँ, दो दिन बाद चार दिन बाद वो एक मीटिंग में बैठती हैं जहाँ सारे लोग बैठे होते हैं और उसके बाद वो कहती हैं कि मुझे वो चीज़ ऐसी लगी थी, वो चीज़ ऐसी लगी थी। मतलब कुल मिला के ये जो डिप्लोमेटिक वाला गेम है ना उनका, टू फेसेस वाला गेम है उनका, वो कहीं ना कहीं एक्सपोज किया है रजत दलाल ने। और ऐसा सुन के सलमान सर का भी मुंह बिल्कुल ऐसा सीरियस हो गए थे वो कि ये क्या बोल रहा है रजत। और Shilpa तो मतलब बिल्कुल शॉक में थी कि ये क्या हो गया, वीकेंड के वार पे ऐसा खुलासा तो मत करो मेरे खिलाफ। तो इस तरीके का जब खुलासा किया रजत ने <laughs> तो कहीं ना कहीं रजत ने सच ही बोला। ये तो हम भी नोटिस करते हैं कि भाई Shilpa शिरोडकर ये डबल फेस जो खेलती हैं, वैसे घर में कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसके साथ Shilpa की बॉन्डिंग नहीं है। बीच में स्टार्टिंग के दिनों में अविनाश वगैरह से इनकी बॉन्डिंग खत्म थी, लेकिन अब तो अविनाश से भी बड़ा अच्छा बॉन्ड है, एल एस ईसा सबसे अच्छा बहुत सबसे बहुत अच्छा बॉन्ड है। बस एक श्रुतिका है घर के अंदर जिसके साथ उसकी थोड़ी खटपट चलती है, क्योंकि श्रुतिका और उनका एकदम आमने सामने का वार है, तो इसलिए श्रुतिका के साथ नहीं बनती। बाकी हर इंसान के साथ Shilpa जी अच्छी हैं। अब इसको आप Shilpa की अच्छाई लगा लो या फिर ये लगा लो कि भाई ये वो दोनों तरफ का खेल खेलती हैं। तो आपका क्या है कहना रजत के पर्दाफाश पे?